हालो गाइस आज की टोंगा हम रिव्यू करने वाले हैं नो स्कार क्रीम का और यह एक वॉर्ड निंग वीडियो है आप सभी लिए जो भी यह लेना चाहता है या फिल लेने वाला है तो जो यह क्रीम का प्राइस है कम से कम दोसों के आसपास आपको यह मिलेगी और यह महंगी मैंगी करीम है काफी मैंगी करीम है को यहां पर लिख получилось n haven सकार्स एन Wink मैंने सूचा थाह यह लेने से पहले काफीज मने काफी एड़स आती है और काफี जिक्रेम लगी शुकि यह जो लिखा आ यहां पे और आर स्पेचलिज्य की मैंने मांक साथ कार्स की और यहां पीछे की तरफ लिखा है बंड सकार्स सर्कल्स अंडर आइस काफी चीज़ यहां पर लिखे गई है तो अगर आप सुछ रहे से लेने का और इसे गलती से भी आप ले लिए अगर आपके स्किन सेंसिटिव ना भी हो तो भी अगर आप इसे यूज करेंगे तो रेडनेस लाल इक्तम पुरी स्किन यासी लगेगा आपकी जहल गई है और काफी गंदी और बद्दी दिखेगी मैंने से टेस्ट किया है और दो या तीन दिन से लगाते वक्त मुझे थुआ से बर्न होता था जलता था लगाते वक्त मैंने सुझे चलो छोड़ ले जैए फिर यूस करने फिर बहुत ही भ्यान गथर मिलता है और यह आप कभी भी गलती से भी मुझना ना लीजी इतनी महेंगी क्रीम अगर आप ले रहे हैं तो ली जे नहीं और अगर आप ट्राय करना चाते हैं तो कर सकते हैं आपकी मरटीशि इसे ले के बहुत ही कम मा किन जो लाल हो गई थी एकदम लाल हो गई थी जल रही थी और जैसी मैंने इसे लगाना बंद किया फिर मैं नॉर्मल मॉस्ट्राइजर लगाता था तब भी बहुत ही जलता था तो यह कभी भूल से भी मत लीज़े यह वार्निंग वीडियो थी मेरी और इसी वार्निंग वीडियो में लाता रहता हूं मेरे चैनल पर मैं यूस करता हूं अगर कोई भी प्रड़क्ट में गढ़बर रहती है तो मैं आप लोग के लिए ले आता हूं अजित यह था मैं रिव्यू रिव्यू तो नहीं बोल सकते हैं इक वीडियो आप को बताने के लिए कि ये क्रीम की क्या खासियत खासिथ तो रहन दीजे एक्टम बगवास करीम स्कूं अजा यह ने के स्कूं का देखने के लिए आपको बहुत धीनवाद झाल झाल